हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel mission government job पर। Haryana g.k की जो हमने सीरीज़ चला रखी है, टॉप थर्टी डेज़ का हमने जो क्रैश कोर्स चला रखा है, उसके अंदर आज है डे फोर। आज हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। हरियाणा के पहले तीन दिन के अंदर मैंने तीन वीडियो डाल चुकी हूँ, जिसके अंदर हरियाणा का इंट्रोडक्शन कराया था, कौन सा जिला कब बना था और हरियाणा के अंदर टोटल मंडल कितने हैं। आज है हमारा डे फोर। इसमें हम करेंगे हरियाणा कितने राज्यों और कितने केंद्र शासित प्रदेश के साथ अपनी सीमा शेयर करता है, हरियाणा की जो बाउंड्री है वो कितने राज्यों से लगती है और कितने केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है। तो पहले हम इसको मैप में देखेंगे और उसके बाद हम डिटेल से समझेंगे कि हरियाणा के कौन कौन सा जिला किस किस राज्य से टच होता है। तो यहाँ मैंने यहाँ पे एक मैप डाउनलोड करके लगा रखा है ताकि आप लोगों को समझने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। हमारा जो हरियाणा है वो पूरे भारत का सत्तरवां राज्य है, ये आप सबको पता है, ये मैंने आपको पहले बता भी रखा है। तो हरियाणा की जो बाउंड्री है कितने राज्यों से लगती है, यहाँ पे साफ साफ शो हो रहे हैं। हरियाणा की जो बाउंड्री है किससे लगती है, पंजाब से लगती है, एक लगती है राजस्थान से, एक लगती है उत्तर प्रदेश से और एक लगती है हिमाचल प्रदेश से। ये चार तो आपको मैप के अंदर शो हो रहे हैं। एक जो राज्य है, क्योंकि हरियाणा की जो बाउंड्री है वो पांच राज्यों से लगती है, तो वो एक राज्य कौन सा है, उसके साथ सबसे छोटी बाउंड्री लगती है जो आपको मैप के अंदर शो नहीं होगा, लेकिन उसके साथ बाउंड्री लगती है, तो वो कौन सा है, उत्तराखंड। उत्तराखंड के साथ हरियाणा का जो जिला है यमुनानगर और उत्तराखंड का जो राजधानी है देहरादून, इन दोनों की बाउंड्री टच होती है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे उत्तराखंड पड़ेगा जो मैप के अंदर विजिबल नहीं होता है, लेकिन हरियाणा की साइट पे जब चेक करोगे तब आपको मिल जाएगा कि हरियाणा की जो बाउंड्री है, हरियाणा की जो सीमा है टोटल पाँच राज्यों से लगती है, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। और केंद्र शासित प्रदेश पूछे तो आंसर देना है दो। वो दो कौन कौन से हैं, एक आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा चंडीगढ़ और एक यहाँ पे हो गया हमारी जो कैपिटल है दिल्ली। दो केंद्र शासित प्रदेशों के साथ भी हरियाणा की बाउंड्री लगती है। अब हम इसको डिटेल में समझ लेते हैं कि किस किस के साथ हरियाणा की जो बाउंड्री है कितने जिलों के साथ लगती है, यानी हमारे कौन से ज़िले किस राज्य को टच करते हैं। तो ये हमारे पास यहाँ पे मैंने डिटेल में लिख रखा है नोट्स के अंदर। आप लोगों को अगर स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, और अगर आपको नोट्स लेने हैं तो एक स्टूडेंट का नीचे कमेंट आया था, मैं यहाँ पे नीचे आ, कमेंट के अंदर उनको रिप्लाई कर दूंगी आज कि आप लोगों को ये नोट्स कैसे मिलेंगे। आप लोगों को ये नोट्स हमारी एकेडमी से ही लेने पड़ेंगे। सिरसा में हमारी एकेडमी है, आप वहाँ आके ये वाले नोट्स ले सकते हो। ठीक है, तो haryana ke जिले कौन कौन से हैं, सबसे पहले बात करें हम राजस्थान की, तो हरियाणा की बाउंड्री राजस्थान के साथ लगती है। तो हमारे कितने ज़िले जो है वो राजस्थान की सीमा को छूते हैं, तो वो है सात ज़िले। और राजस्थान के भी कितने, राजस्थान के भी सात ज़िले हमारे हरियाणा से टच होते हैं। ठीक है, हमारे भी सात और राजस्थान के भी सात। और अगर पूछे सबसे लंबी सीमा हरियाणा के किस राज्य के साथ लगती है, तो भी आंसर क्या आएगा, राजस्थान। कितनी लंबी सीमा है वो बारह किलोमीटर। अब कौन कौन से जिले हैं जो राजस्थान से टच करते हैं? वो है सिरसा, उसके बाद है फतेहाबाद, उसके बाद है हिसार, उसके बाद है भिवानी, महेंद्रगढ़, नूह और रेवाड़ी। यानी कि ये जो सात जिले हैं ये राजस्थान से टच होते हैं। अब इसको हम मैप में देख लेते हैं ताकि समझने में थोड़ी सी आसानी हो। ये आपके पास मैप है, इसमें देखिए राजस्थान के आसपास कौन कौन से जिले आते हैं। एक हो गया सिरसा, ठीक है, जो 1975 में बना था। उसके बाद देखिए फतेहाबाद की बाउंड्री लग रही है, उसके बाद हिसार हो गया, उसके बाद भिवानी हो गया, महेंद्रगढ़ हो गया, रेवाड़ी हो गया और ये नूह हो गया, क्योंकि ये सारा का सारा जो एरिया है वो किसका है, राजस्थान का। तो टोटल कितने जिले हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। टोटल सात जिलों की जो बाउंड्री है वो किसके साथ लगती है, राजस्थान के साथ लगती है। और राजस्थान की कैपिटल क्या है, जयपुर। सबसे लंबी सीमा भी किसके साथ लगती है, राजस्थान के साथ। कितनी, बारह सौ बासठ किलोमीटर। ठीक है, ये आप अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको नोट कर लेना। मैप में भी मैंने आपको दिखा दिया और समझा भी दिया। नेक्स्ट करते हैं हम यहाँ पे और किस किस के साथ लगती है। राजस्थान हमने कवर कर लिया, उसके बाद है पंजाब। अपने हरियाणा के टोटल सात जिले पंजाब के साथ सीमा शेयर करते हैं और पंजाब के कितने, पंजाब के छः, हरियाणा के सात और पंजाब के छः। अब हरियाणा के साथ कौन कौन से है वो जो पंजाब के साथ सीमा शेयर करते हैं, वो है सिरसा, फतेहाबाद, जींद, कैथल, कुरुक्षेत्र, अंबाला और पंचकुला। इसको अभी हम मैप से देख लेते हैं, मैप में भी अभी हम शो करेंगे इसको तो आपको समझने में आसानी होगी। हरियाणा के टोटल कितने हैं, सात। पंजाब से देखो, एक हो गया सिरसा, एक हो गया फतेहाबाद, एक हो गया जींद, एक हो गया कैथल, एक हो गया कुरुक्षेत्र, एक हो गया अंबाला और एक हो गया पंचकुला। ठीक है, तो टोटल ये कितने जिले हो गए, सात। हमारे सात हैं और पंजाब के कितने लगेंगे, छः। हमारे सात और राजस्थान के भी कितने, सात। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारा यूपी के साथ भी हमारी बाउंड्री लगती है, तो हमारे सात जिले यूपी के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। देखो सात ही जिले राजस्थान के साथ, सात ही पंजाब के साथ और सात ही यूपी के साथ। और यूपी के कितने जिले, पांच जिले। ये हमारे साथ कौन कौन से हैं, यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद, पलवल और मेवात। ठीक है, अभी इसको हम मैप से देख लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। यूपी का एरिया कौन सा है, ये वाला जो सारा एरिया है वो कौन सा है, यूपी का एरिया है। ठीक है, तो यूपी से कौन कौन से जिले की बाउंड्री शेयर होएगी, एक तो हो जाएगा हमारा यमुनानगर। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है पहला यमुनानगर, उसके बाद नेक्स्ट कौन सा आ जाएगा हमारे पास, करनाल और पानीपत। तो यहाँ से अभी आप देखिए आपको शो होगा यमुनानगर हो गया, उसके बाद ये देखिए करनाल के साथ बाउंड्री शेयर हो रही है, उसके बाद पानीपत के साथ भी हो रही है। इतना आपको समझ में आ गया। उसके बाद ये देखिए सोनीपत के साथ भी हो रही है, चार यहाँ पे हो गया। उसके बाद यहाँ देखिए फरीदाबाद, उसके बाद आएगा पलवल। देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है फरीदाबाद और पलवल। उसके बाद लास्ट क्या बच गया, मेवात, जिसका नया नाम क्या है, मेवात का नया नाम क्या है, नूह।
ठीक है, आप लोग यहाँ नीचे की साइड देख लेना, ये थोड़ा सा जो एरिया है वो इसके साथ टच हो रहा है। इस साइड का जो एरिया बचेगा ना इस साइड, क्योंकि ये मैंने यहाँ पे मार्कर ले रखा है तो मैं आपको शो नहीं कर पाऊंगी, इसलिए मैंने यहाँ पे मार्कर हटाया था। ये नूह का जो थोड़ा सा एरिया है ये यूपी के साथ टच होगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, उसके बाद फरीदाबाद, पलवल और नूह, ये सात जिले जो हैं वो सीमा शेयर करते हैं किसके साथ? उत्तर प्रदेश के साथ। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास आएगा और किसके साथ सीमा शेयर हो जाएगी हमारी? हिमाचल प्रदेश के साथ। तो हिमाचल प्रदेश के साथ हमारे कितने जिले टच करते हैं? वो है तीन। ठीक है, तो ये तीन जिले कौन कौन से हैं? सबसे ऊपर की साइड कौन से हो जाएंगे? पंचकुला, अंबाला और यमुनानगर। और हिमाचल प्रदेश के कितने हैं? दो। अभी हम देख लेते हैं मैप से, ये ऊपर की साइड देखिए आप कौन कौन से जिले आएंगे हिमाचल प्रदेश में। पंचकुला आ गया, यमुनानगर आ गया और अंबाला का कुछ पार्ट आ गया। तो ये तीनों के तीनों जिले किसके साथ बाउंड्री शेयर कर रहे हैं? हिमाचल प्रदेश के साथ। ठीक है, और अब लास्ट जिला रह गया हमारा कौन सा? एक यमुनानगर। और राज्य कौन सा रह गया? उत्तराखंड। तो उत्तराखंड के साथ सिर्फ एक ही जिला टच होता है, हमारा भी एक है और उत्तराखंड का भी एक है। हमारा एक कौन सा है? यमुनानगर, और उत्तराखंड का एक कौन सा है? देहरादून। और सबसे छोटी सीमा किसके साथ लगती है? उत्तराखंड के साथ। सबसे बड़ी किसके साथ लगती है? राजस्थान के साथ, बारह सौ बासठ किलोमीटर। और सबसे छोटी सीमा लगती है उत्तराखंड के साथ, सिर्फ ग्यारह किलोमीटर। ये नीचे आप यहाँ पे पढ़ लेना। मैप में देखो, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, यहाँ पे पड़ेगा उत्तराखंड। उत्तराखंड के साथ सिर्फ एक ही जिले की बाउंड्री टच होती है, कौन सी? यमुनानगर। तो ये थे haryana ke जिले जो कितने राज्यों से टच होते हैं? पांच। कौन कौन से? पंजाब से, राजस्थान से, हिमाचल प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से और उत्तराखंड से। पंजाब से कितने? सात, राजस्थान से भी सात, उत्तर प्रदेश से भी सात, हिमाचल प्रदेश से तीन और उत्तराखंड से एक। बिल्कुल आसान है, एक या दो बार वीडियो सुनोगे तो आपको चीज़ें समझ में आनी शुरू हो जाएगी। अब कौन सा रह गया? केंद्र शासित प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? दो। हरियाणा के कौन कौन से जिले दो केंद्र शासित प्रदेश से टच होते हैं, तो वो आपको यहाँ पे भी आराम से पता चल जाएगा। अगर हम बात करें चंडीगढ़, चंडीगढ़ से सिर्फ हरियाणा का एक जिला टच होता है, वो कौन सा? पंचकुला। ठीक है, एक लौता ऐसा जिला जो राजधानी से सीमा टच करता है वो कौन सा है? पंचकुला। और बात करें दिल्ली से, दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली की अगर चार डायरेक्शन ले हम, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ और वेस्ट, एन ई डब्ल्यू एस बना सकते हो, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ और वेस्ट। नॉर्थ में अगर बात करें, दिल्ली के नॉर्थ में देखिए कौन टच हो रहा है? सोनीपत। दिल्ली के साउथ की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देखिए, एक तो हो गया फरीदाबाद और एक हो गया गुरुग्राम। ठीक है, अगर साउथ की बात करें तो। अगर दिल्ली के वेस्ट की बात करें तो कौन सा आएगा? झज्जर। और दिल्ली का ईस्ट इस साइड होगा, इस साइड तो कोई है ही नहीं, क्योंकि दिल्ली के ईस्ट में कोई भी जिला बाउंड्री शेयर नहीं करता है। तो कितने जिले लगते हैं दिल्ली के साथ? टोटल चार। कौन कौन से? सोनीपत, फरीदाबाद, गुरुग्राम और झज्जर। ठीक है, अभी हम इसको नोट्स के अंदर देख लेते हैं, यहाँ पे मैंने लिख रखा है।
हरियाणा की सीमा दो केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है, एक दिल्ली और एक चंडीगढ़। दिल्ली से कितने जिले टच होते हैं? चार, और चंडीगढ़ से सिर्फ एक। दिल्ली में नॉर्थ में कौन है? सोनीपत, मैंने मैप में दिखा दिया आपको। ईस्ट में कोई भी नहीं है। वेस्ट में कौन सा आ जाएगा? झज्जर। और साउथ में कौन सा आ जाएगा? गुरुग्राम और फरीदाबाद, ठीक है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और भी बनता है, चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी कब बना? तो एक नवंबर 1966 को ही चंडीगढ़ क्या बना था? यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बना था, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग लेना चाहते हो तो हमारी एकेडमी सिरसा में है, आप हमारी एकेडमी पे विजिट कर सकते हो। आप हरियाणा के लिए स्पेशल बैचेस शुरू हो रहे हैं मंडे से, यानी कि कल से ही आप हमारी एकेडमी पे आ सकते हो। आपको जैसा ऑनलाइन करवाया जा रहा है वैसा ही ऑफलाइन भी इतना ही अच्छा आप लोगों को करवाया जाएगा। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक करके हमें मोटिवेट ज़रूर करना। Thank you.